आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में पूछा है कि what is the deviation produced in a ray passing through the optical centre of a lens. So कोई भी लेंस हो हमारा, सपोज ये एक कन्वेक्स लेंस हो या फिर एक कॉन्केव लेंस हो, अगर ये सपोज इन दोनों के लिए हमारा प्रिंसिपल एक्सिस है, ये हमारा optical centre हो गया। कोई भी रे अगर optical centre से पास कर रही है, optical centre के थ्रू, सपोज ये रे ऐसे पास कर रही है यहाँ से और ये रे ऐसे पास कर रही है, optical centre के थ्रू जो भी रेज पास करती हैं वो हमेशा अनडेविएटेड पास होती हैं। All the rays pass undeviated. इसका मतलब ये हुआ कि जो डेविएशन है, डेविएशन ये क्या हो गया हमारा, ज़ीरो हो गया। सो, जो भी रेज हैं वो बिना किसी डेविएशन के पास हो जाएंगी लेंस से। ये उस कंडीशन के लिए होता है जब जो हमारा लेंस होता है वो बहुत ज़्यादा थिन होता है। अगर जो ये थिन ना हो, अगर सपोज़ ये लेंस, सो इसको हम सपोज़ एक प्रिज्म मान लें यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे एक ग्लास स्लैब मान लें, तो थोड़ा सा डेविएशन प्रोड्यूस होगा, बिल्कुल हल्का सा। सो इस तरह जाने के बजाय ये यहाँ से निकलेगी इस तरह से, और ये डेविएशन होगा हमारा delta, delta x is tending approximately equal to zero. So हम मानते हैं हमेशा कि इन ऑल द केसेस हमारा जो रे है that passes undeviated through the optical centre. So ये हो जाएगा हमारा सॉल्यूशन।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।